संचार वर्गीकरण, ठीक है? संचार को स्तरों, प्रकारों, रूपों, माध्यमों के आधार पर निम्नलिखित रूपों में वर्गीकृत किया जा सकता है। अब हम बात कर लेते हैं पारस्परिक क्रिया के आधार पर वर्गीकरण। एक तरफा संचार, ऐसी परिस्थिति में ग्राही सूचना प्राप्त तो करता है, पर वह प्रेषक को बदले में कुछ लौटाता नहीं है तथा तत्काल कोई प्रतिक्रिया नहीं दे पाता, इसलिए संचार एक तरफा रहता है। भाषण, व्याख्यान, प्रवचन, रेडियो, म्यूजिक सिस्टम, संगीत सुनना, टेलीविज़न पर कोई भी मनोरंजन कार्यक्रम देखना, वेबसाइट पर सूचना ढूँढने के लिए इंटरनेट का उपयोग करना एक तरफा संचार के उदाहरण है, ठीक है? अच्छे से समझ में आ गया होगा ये तो आपको, इतना कोई खास नहीं है। मतलब एक तरफ से अपनी बात कहना, दूसरा कोई प्रतिक्रिया नहीं कहना, प्रतिक्रिया देता है तो बाद में देता है वो, ठीक है? अब ये बच्चा जैसे टीवी देख रहा है, जोसेफ है, तो ये कह रहा है कितना बकवास कार्यक्रम है, मुझे चैनल बदलना चाहिए, मतलब मुझे अच्छा नहीं लग रहा है जो प्रोग्राम आ रहा है। तो ये तो ये सुन नहीं रहा है ना ये चीज़ तो। दो तरफा संचार ऐसे संचार है जो दो या दो अधिक व्यक्तियों के बीच में होता है। यहाँ एक दूसरे के संपर्क करने वाले सभी पक्ष मतों, विचारों, सूचनाओं आदि का आदान प्रदान शाब्दिक अशाब्दिक रूप से करते हैं। मोबाइल फ़ोन पर बात करना, माँ के साथ भविष्य की योजनाओं पर विचार विमर्श करना, चैटिंग के लिए इंटरनेट का प्रयोग करना आदि इसके उदाहरण हो सकते हैं। ये बहुत सीधा सा है, ये देखिए इधर है, हेलो तुम कैसे हो, हमार समारा जुनेब जुनेबा बोल रही है, ठीक है। समारा बोले मैं ठीक हूँ, जुबेदा तुम कैसी हो, मतलब कम्युनिकेशन हो रहा है, बातचीत कर रहे हैं, एक दूसरे को जवाब दे रहे हैं इसमें, ठीक है। जब अपनी भूख भूख जताने के लिए कोई शिशु रोता है तो अनुक्रिया करता है तो उसकी माँ उसके पेट भरती है। शिशु का रोना यह संदेश है कि जो बच्चे को भूख से प्रेरित संप्रेषित करता है और शिशु के जीवन के लिए अत्यावश्यक है। इस प्रकार से संचार दो तरफा है, ठीक है, दो तरफा का कम्युनिकेशन संचार हो रहा है। संचार के स्रोतों पर आधारित पर आधारित वर्गीकरण। अंतरा वैयक्तिक संचार यह स्वयं के संवाद करने से संबंधित है या अवलोकन करने, विश्लेषण करने, ऐसे निष्कर्ष तक पहुँचने में एक ऐसे प्रकार का मानसिक प्रक्रिया है जो किसी व्यक्ति के वर्तमान, भूत, भविष्य के व्यवहार के जीवन के लिए अर्थपूर्ण है। मतलब कुछ अर्थ लिए हुए हो, है ना, कुछ कुछ महत्वपूर्ण विचार लिए हुए, या एक सतत प्रक्रिया है जो किसी व्यक्ति के भीतर चलती रहती है। उदाहरण के लिए अर्थपूर्ण मतलब कुछ मीनिंग है इसका, ठीक है। उदाहरण के लिए किसी साक्षात्कार अथवा मौखिक परीक्षा की उपस्थिति होने के पूर्व मानसिक पूर्वाभ्यास है, ठीक है। अब क्या कर रहे हैं इसमें, क्या कर रहा है इसमें, मेरे बच्चे के स्वास्थ्य के लिए पोलियो बूथ पर ले जाना आप लाभदायक है, हो सकता है। ये अपने बच्चे को लेके जा रही है पोलियो बूथ पे ना। फिर है अंतर्वैयक्तिक संचार।
इसका संबंध दो या अधिक लोगों के बीच में आमने सामने होने की स्थिति में विचारों, मतों को साझेदारी से है। यह औपचारिक और अनौपचारिक स्थिति में संपन्न हो सकता है। इस प्रकार के संचार के लिए संचार के विभिन्न साधनों या का शारीरिक संचालन, मुख मुद्राएँ, हाव भाव, भंगिमाएँ, लिखित पाठ, शब्द, ध्वनि जैसे मौखिक तरीकों का प्रयोग किया जाता है। इसके उदाहरण से पढ़ाई के दौरान कोई प्रयोग करने के दौरान आने वाली समस्याओं के बारे में मित्र से बातचीत करना, फिर किसी भी परिसंवाद में भाग लेना और उसके बाद प्रश्न उत्तर सत्र हो, ठीक है। बातचीत कर रहे हैं, फिर उसके बाद फिर प्रश्न उत्तर की भाई इसका उत्तर क्या आ रहा है, पहले जैसे टीचर पाठ पढ़ा रहा है आपको, ठीक है। फिर उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि बच्चों इसके, इसका आंसर बताइए क्या होगा। कई बच्चे आंसर देंगे, कई बच्चे अपने अपने स्तर के जो जितना उसको समझ में आएगा उस अनुसार वो अपना आंसर देगा। अंतर्वैयक्तिक संचार सर्वाधिक प्रभावी आदर्श होता है। इसके दो कारण हैं कि पहला यह है कि इसमें ग्राही संचारक के बीच सदैव निकटता प्रत्यक्ष संपर्क रहता है और इसी ग्राही को किसी प्रस्तावित विचार अभिमत को स्वीकार करने के लिए मानना, प्रेषित करना, राजी करना आसान होता है। दूसरे प्रस्तावित अभिमत के विषय में ग्राही के प्रत्यक्ष अनुक्रिया के रूप में त्वरित दृढ़ प्रतिपुष्ट दृढ़ प्रतिपुष्ट संभव होती है, ठीक है। अपनी बात को रख रहा है, अपने प्रश्न उत्तर कर रहा है, उस उसका आंसर भी उसको प्राप्त हो रहा है, ये सब चीज़ें, ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं समूह संचार की या अंतर्वैयक्तिक संचार की ही एक प्रत्यक्ष व वैयक्तिक ढंग से संचार है, किंतु इस संचार प्रक्रिया में दो या दो से अधिक व्यक्ति शामिल होते हैं। समूह संचार परस्पर स्वीकृत दृष्टिकोण सामूहिक निर्णय को सुनकर बनाने में सहायता करता है और आत्म अभिव्यक्ति का अवसर देता है और किसी सभा में व्यक्ति के प्रभाव को बढ़ाने में, जिससे समूह में उसके सम्मान स्थान दृढ़ता होता है और मनोविनोद तनावयुक्त होने के समाजीकरण में प्रेषित करने में सहायता होता है। समूह संचार को बढ़ाने में कई प्रकार के दृश्य श्रव्य साधनों का प्रयोग भी किया जाता है। अब ये समूह संचार एक दूसरे से कम्युनिकेशन कर रहे हैं, वार्तालाप कर रहे हैं, मीटिंग कर रहे हैं, ठीक है, ये समूह संचार के अंतर्गत आ रहा है। जनसंचार आ जाता है। प्रौद्योगिकी में महत्वपूर्ण विकास होने के परिणाम स्वरूप मतों, विचारों, नव प्रवर्तनों के नए विचारों के समाज में विशाल हिस्से तक पहुंचना संभव हो पाता है। जनसंचार को किसी यांत्रिक युक्ति की सहायता के संदेशों को बहुगुणित करने के लिए प्रक्रिया है तथा उन्हें जनता तक पहुंचाने की प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। जनसंचार का साधन के माध्यम है रेडियो, टेलीविज़न, उपग्रह संचार, अखबार, पत्रिकाएँ। जनसंचार में दर्शक श्रोताओं की संख्या बहुत विशाल और विविधतापूर्ण होती है। ये परस्पर भिन्न प्रकार के तथा नाम रहित होते हैं। ये काफ़ी बड़े क्षेत्र में फैले होते हैं तथा देश व काल की दृष्टि से संप्रेषण से दूर स्थिति रहती है। इन्हीं कारणों से इसमें कोई सही पूर्ण प्रत्यक्ष तत्काल प्रतिपुष्टि पाना संभव नहीं है, बल्कि यह प्रतिपुष्टि काफ़ी समय के बाद प्राप्त होती है, संचित संचार से प्राप्त हो सकती है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं अंतरा संस्था संचार, संस्थागत संचार सुव्यवस्थित संगठनों में होता है। मानवों को ही मानवों की ही तरह जब लोग एक साथ किसी संस्था संगठन में कार्य करते हैं तो संस्था से संबंधित स्थापित होते हैं और उस संबंध में निर्वाह करते हैं। ये वो अपने माहौल में और अपने विभागों में, अनुभागों में बीच संचार के विभिन्न स्तरों का प्रयोग करते हैं। प्रत्येक संस्था में पदों को अलग अलग स्तर पर पदानुक्रम होता है जो सामान्य उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए मिलकर कार्य करते हैं। ऐसी संस्था में सूचना का प्रवाह समान स्तर पर दो तरफा होता है, विभिन्न स्तरों के बीच एक तरफा होता है। ठीक है, दो तरफा भी होता है, एक तरफा भी होता है ये संचार, है ना। अंतर संचार संचार संस्था संचार, इसका संबंध किसी संस्था द्वारा अन्य संस्थाओं के साथ आपसी सहयोग समन्वय से कार्य करने के लक्ष्य की दृष्टि से विकसित संचार प्रणाली से है। उदाहरणतः देश में देश के विकासात्मक, कार्यात्मक व तकनीकी वित्तीय सहायता दोनों ही अंतर्राष्ट्रीय अभिकरणों द्वारा दी जाती है, जबकि प्रशासनिक सहायता केंद्र सरकार, राज्य सरकार के द्वारा दी जाती है। अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं, उल्लेखनीय है कि अंतर अंतरा संस्थागत अंतर संस्थागत संगठनों, विभागों, संस्थाओं के बीच में संचार नहीं होता है, बल्कि इन संस्थाओं के कार्य करने वाले व्यक्ति एक दूसरे से संचार करते हैं। अतः व्यक्ति के विवेक अति महत्वपूर्ण होता है। मतलब संस्था अपने अलग कार्य नहीं कर रही है, वो व्यक्ति आपस में कम्युनिकेशन कर रहा है, अपने विचारों को पहुंचा रहा है कि भाई ये संदेश आपके लिए आया है, आप इसके लिए प्रतिक्रिया दीजिए। एक ऑफिस दूसरे ऑफिस में अपना कार्य पहुंचाता है, वही चीज़ इसमें आ रही है। ठीक है, मैंने आप लोगों से बोला है बार बार, आप ये वीडियो दो दो बार दो बार अवश्य देखें, ठीक है।